Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि यहाँ पे कल का मार्केट कैसा रहने वाला है, कौन से स्टॉक में आप फोकस कर सकते हैं और यहाँ पे कौन से ऐसे स्टॉक हो जाते हैं जहाँ पे आप लोग इंट्राडे कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों कुछ व्यूअर्स की क्वेरी आती हुई दिखाई दी कि सर सन फार्मा के अंदर क्या करना चाहिए। फिर यहाँ पे कुछ और भी क्वेरी थी जैसे कि सर आपने हर बार लॉरेज लैब और बायोकॉन के बारे में बोला है, ठीक है, और मैं कंपेयर करता हूँ कैपलिन पॉइंट को, तो कैपलिन पॉइंट यहाँ पे बेटर है कि नहीं, क्योंकि पिछले तीन दिन से ये स्टॉक रैली करता हुआ दिखाई दिया है। अब सी मेंबर्स, मैं हमेशा यहाँ पे जो फोकस करता हूँ हमारे जो बेस्ट फार्मा सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में, ठीक है, तो मैं बायोकॉन और डेविस लैब को प्रीफर करता हूँ, ठीक है। लॉरेज लैब यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आ जाता है, जैसे कि अभी दीपक नाइट्रेट मोमेंटम कर रहा है, ओके, तो दीपक नाइट्रेट वैसे यहाँ पे अभी लॉरेस लैब यहाँ पे ज्यादा मोमेंटम करता हुआ दिखाई दिया, तो ये हमारा थर्ड ऑप्शन हो जाता है। तो अगर आप मेरे से पूछे दो बेस्ट ऑप्शन के अंदर, तो मेरे यहाँ पे डेविस लैब होगा, सेकंड बायोकॉन होगा और थर्ड यहाँ पे लॉरेस लैब होगा, ओके। हालांकि यहाँ पे कैम्पलिन पॉइंट कैसा है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा वीडियो के एंड में, लेकिन वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, ओके। तो चलिए यहाँ पे आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट, मैंने हाल ही में एक वीडियो रखा है आईआरसीटीसी के बारे में। आईआरसीटीसी के अंदर कौन सी दो बड़ी न्यूज है प्रॉपर समझाने की कोशिश की है, और फिर यहाँ पे स्टॉक क्या चार हज़ार तक जा सकता है प्रॉपर डिटेल बताई है, आपको क्या करना चाहिए, स्टॉक को क्या करंट लेवल पे लेना चाहिए, सब कुछ बताया है। एक बार जाके जरूर देखिएगा, I am sure आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ओके। अब यहाँ पे बात करने जाए यहाँ पे अगले पॉइंट के बारे में। अब दोस्तों थोड़ा ध्यान से देखिएगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। बहुत सारे मेंबर्स यहाँ पे कंफ्यूज हो चुके हैं कि सर अभी मार्केट कैसा है, सर अभी क्या प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर लेनी चाहिए। सी मेंबर्स अभी ध्यान से सुनिएगा जो बता रहा हूँ, ठीक है। डाउ जोन्स अगर देखने जाए तो यहाँ पे डाउ जोन्स यहाँ पे फिसलना स्टार्ट कर चुके हैं, यानी कि 285 पॉइंट्स की गिरावट आ चुकी है और 20 डे यहाँ पे ब्रेक कर चुके हैं। और एडजस्ट निफ्टी देखने जाए तो यहाँ पे पॉजिटिव है, ओके। तो ऐसा मत दोस्तों सोचिएगा कि यहाँ पे कल मार्केट है वो पॉजिटिव रहने वाला है। हमेशा दोस्तों ध्यान में रखिए कि मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो ग्लोबल डिसाइड करता है और चार्ट पैटर्न डिसाइड करता है। अब दोस्तों मान लीजिए आपको चार्ट पैटर्न समझ में नहीं आ रही, एकदम सिंपल सा आंसर है, ध्यान से सुनिएगा। मैंने आपको एक दिन पहले यहाँ पे आपको यहाँ पे बताया था, ठीक है, बैंक निफ्टी के अंदर कि बैंक निफ्टी एक कर्व बना रहा है। आप दोस्तों देख सकते हैं कर्व ये दिखाई दे रहा है, ओके। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं ताकि आपको दिखाई दे। अब मैंने दोस्तों कल प्रॉपर बताया था कि जैसे ही आज का लो टूटेगा, यानी कि मंडे का लो, ठीक है, तो आप देख सकते हैं मैंने आपको एक लेवल बताया था यहाँ पे कि 36,500 का, अगर इसके नीचे जाते आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं सिर्फ 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस, और बाकी आपको यहाँ पे 150 पॉइंट के टारगेट दिखाई दे सकते हैं, ओके। तो आप दोस्तों देख सकते हैं फाइव मिनट की कैंडल नेगेटिव में आज सस्टेन हुई थी और उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो बैंक निफ्टी बहुत बड़ा फॉल किया।
अब दोस्तों ऐसा ही कर्व आपको यहाँ पे निफ्टी के अंदर दिखाई दे रहा है। ध्यान से दोस्तों देखिएगा क्योंकि आपको काम आएगा अगर आप निफ्टी के अंदर शॉर्ट पीई लेते या कॉल ऑप्शन लेते या पुट ऑप्शन लेते, सबके लिए सब कुछ आपको काम आएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग यहाँ पे फंस जाते हैं कि हम लोग सीई लेंगे और स्टॉक यहाँ पे सी को होल्ड करेंगे, यानी कि कॉल ऑप्शन को होल्ड करेंगे। ओके, तो ध्यान से दोस्तों देख सकते हैं ये कर्व आपको दिखाई दे रहा है। ओके, यहाँ पे पॉज कैंडल बन चुकी है। अब दोस्तों जितना बड़ा बुल ट्रेंड होता है ना, उतनी बड़ी पॉज कैंडल होती है ना, तो इसका मीनिंग ये हो जाता है कि अभी वो ऊपर जाना नहीं चाहता है। ओके, तो दोस्तों थोड़ा कॉशियस रहेगा जो यहाँ पे कॉल ऑप्शन लेके बैठे हैं निफ्टी के अंदर, थोड़ा अभी रिस्की हो चुका है और हाई चांसेस है NIFTY FALL कर सकता है, फिर से ट्वेंटी डीमा के आसपास आ सकता है। क्लियर? ये पॉइंट दोस्तों क्लियर हो गया। अब दोस्तों वीडियो अगर समझ में आ रहा है, वीडियो के यहाँ पे लाइक कर दीजिए और अगर कोई भी क्वेरी रहती है यहाँ पे डेफिनेटली कमेंट में पूछ सकते हैं। ओके, अब अगला पॉइंट हो जाता है कि सर यहाँ पे निफ्टी कहाँ तक जा सकता है। सही दोस्तों ऐसा मत सोचिएगा कि सर ने यहाँ पे बोला है कि यहाँ पे निफ्टी गिरने वाला है, मैं यहाँ पे पुट ऑप्शन लूंगा। हमेशा कॉल एंड पुट ऑप्शन यहाँ पे चार्ट पैटर्न को देख के ही लिया जाता है। अब दोस्तों ये आप देख सकते हैं पॉज कैंडल, उसके बाद यहाँ पे निफ्टी ऊपर चला गया। ओके, तो हमेशा ध्यान में रखिए कि अगर लो टूटता है तो ही पुट लेना चाहिए, वरना पुट नहीं लेना चाहिए। और विद द स्टॉप लॉस, दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, मार्केट में ट्रे, ट्रेडिंग करते हैं स्टॉप लॉस होना ही चाहिए, ये दोस्तों लिख के ले लीजिए। ओके, तो ही यहाँ पे अच्छे आप ट्रेडर बन सकते हैं फ्यूचर के अंदर। ओके, अब अगला पॉइंट हो जाता है कि सर यहाँ पे निफ्टी कहाँ तक जा सकते हैं। तो सी मेंबर्स, मैंने आपको बताया था कि 17,300 का निफ्टी एक सपोर्ट हो चुका है जो आज यहाँ पे ब्रेक करके फिर से ऊपर चला गया। लेकिन दोस्तों उसका मीनिंग नहीं है कि यहाँ पे निफ्टी और बड़ा है, यहाँ पे हाई लगा सकते हैं, ठीक है। ये सपोर्ट को ब्रेक करके ऊपर गया, इसका मीनिंग ये है कि यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आना स्टार्ट हो चुके हैं। ओके, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अभी वेट एंड वॉच करना है, काफी हद तक चांसेस है निफ्टी फॉल कर सकता है। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। अब पूछे कि सर यहाँ पे निफ्टी के अंदर ट्रेड कैसे किया जा सकता है। अब दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, निफ्टी यहाँ पे फॉल किया, सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर सपोर्ट ले रहा है। ओके, तो ये दोस्तों हाई सपोर्ट हो चुका है 17,298। तो जैसे ये लेवल टूटेगा 5 मिनट्स के अंदर सस्टेन कर लिया निफ्टी ने बिलो के लेवल, ठीक है, 17,298, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इससे थोड़ा सा ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे 17,298, अगर ये लेवल टूटा तो यहाँ पे निफ्टी काफी काफी बड़ा फॉल कर सकता है, ठीक है। अब पूछिए सर ये लेवल क्यों? सी निफ्टी ने यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, ठीक है, अब ये सेकंड टाइम सपोर्ट ले रहा है। ओके, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे सपोर्ट लेके बाउंस कर लिया तो, तो आपको वेट करना है जब तक ये 5 मिनट्स के अंदर या 15 मिनट्स के अंदर बिलो ब्रेक ना करे। अगर ये ब्रेक किया तो यहाँ पे निफ्टी हाई चांसेस है 17,200 के आसपास आ सकता है और मेरे हिसाब से 17,100 के आसपास भी आ सकते हैं, जो इसका 200 डीमा हो जाता है, ठीक है। अब 15 मिनट्स के अंदर दोस्तों अगर यहाँ पे देखने जाए, ठीक है, थोड़ा सा और देख लेते हैं यहाँ पे बैंक निफ्टी के अंदर 15 मिनट्स के अंदर बैंक निफ्टी ने कहाँ पे सपोर्ट लिया है।
ओके, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं निफ्टी ने, निफ्टी बैंक ने 15 मिनट्स के अंदर यहाँ पे ये जो आपको लाइन दिखाई दे रही है ब्लू कलर की, ये 200 डेमा है, वहीं पे सपोर्ट लिया था, थोड़ा फिसला, फिर अभी वहां पे सपोर्ट ले रहा है। तो हमेशा 15 मिनट्स की लाइन इंपॉर्टेंट हो जाती है। ओके, अब अगला सवाल आ जाता है कि सर बैंक निफ्टी अभी फिसलेगा ज्यादा या निफ्टी फिसलेगा? सी बैंक निफ्टी मोमेंटम नहीं किया है, ठीक है। ओके, अब दोस्तों थोड़ी सी लाइन रिमूव कर दी है तो यहाँ पे आपको प्रॉपर दिखाई देगा। अब अगला सवाल आ जाता है कि सर यहाँ पे निफ्टी फिसलेगा या बैंक निफ्टी फिसलेगा? See members, bank Nifty always यहाँ पे वीक ट्रेंड है, ठीक है, लेकिन बैंक निफ्टी अभी देखोगे तो यहाँ पे ज्यादा मोमेंटम नहीं किया है, तो अभी चांसेस है कि शायद निफ्टी फिसल सकता है, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि यहाँ पे बैंक निफ्टी ने टी पैटर्न बनाई है और निफ्टी ने पॉज पैटर्न बनाई है डेली बेसिस पे। ओके, तो आपको जो प्रॉपर ट्रेड दिखाई दे सकते हो यहाँ पे निफ्टी के अंदर दिखाई दे सकता है। ओके, तो दोस्तों थोड़ा पॉइंट ध्यान में रखेगा जो मैं आपको अभी समझाने की कोशिश करूंगी। अगर आपको ट्रेड करना है अभी यहाँ पे निफ्टी के अंदर ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि निफ्टी बैंक जो है उसने यहाँ पे पॉज कैंडल बनाई है, एक हैमर बनाता हुआ दिखाई दिया है। क्लियर? अब अगला सवाल आता है कि सर यहाँ पे निफ्टी बैंक के अंदर मान लीजिए यहाँ पे कोई लेवल टूटता है तो क्या ट्रेड करना चाहिए? सी मेंबर्स डेफिनेटली ट्रेड करना चाहिए। अगर पूछे कि सर कौन सा लेवल टूटे तो यहाँ पे ट्रेड करना चाहिए, मेरे हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ये बैंक निफ्टी का ऑलमोस्ट सपोर्ट है 36,400 पे। अगर ये टूटा तो यहाँ पे फिर से 36,200 के आसपास बैंक निफ्टी आ सकता है। अपर लेवल पे जो रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बैंक निफ्टी के अंदर वो ये लेवल है 36,800 पे एक लेवल हो जाता है। एक बार यहाँ पे टच करेगा तो मेरे हिसाब से थोड़ी सी गिरावट आ सकती है। अगर वॉल्यूम्स में ब्रेक करता है तो फिर यहाँ पे वन शॉट के अंदर 37,000 तक निफ्टी बैंक जा सकता है। क्लियर हो रहा है? ओके, तो मेरे हिसाब से कल जो है market sideways to down trend रह सकता है, जैसा कि मैंने आपको यस्टरडे बताया था कि यहाँ पे निफ्टी, निफ्टी या Nifty bank sideways to down trend आपको दिखाई दे सकता है। ऐसे ही आपको कल भी मार्केट दिखाई दे सकता है। ओके, तो अगर कोई ट्रेडर है, कोई शॉर्ट टर्म की पोजीशन ली है तो थोड़ा कॉशियस रहेगा। और दोस्तों निफ्टी का ऊपर का रेजिस्टेंस देखने जाए तो यहाँ पे 17,420 का है, ठीक है, 420 का एक लेवल है। अगर ये ब्रेक करके ऊपर सस्टेन किया तो ही निफ्टी का ट्रेंड फिर से पॉजिटिव हो सकता है, ये ध्यान में रखिएगा। क्लियर हो गया सब कुछ? ओके, तो दोस्तों स्टेबल ओपन होता है तो भी आपको लेवल देखना है 17,300 का। अगर गैप डाउन ओपन होता है तो भी लेवल देखना है 17,300। अगर ब्रेक तो आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा ट्रेड निफ्टी के अंदर मिल सकता है, लेकिन दोस्तों स्टॉप लॉस के साथ काम करिएगा। क्लियर? अब फटाफट बात करनी चाहिए कि सर कल के इंट्राडे स्टॉक कौन से हो जाते हैं। सी मेंबर्स, यहाँ पे जो मैंने कल आपको यस्टरडे इंट्राडे स्टॉक्स प्रोवाइड किए थे, ठीक है, वो सभी रिवर्स हो चुके हैं, यानी कि मार्केट में जो मोमेंटम आ रही है बहुत ही स्टॉक स्पेसिफिक आ रही है, ठीक है। तो फाइव मिनट्स की जो स्टार्टिंग की मॉर्निंग की कैंडल होती है उसको देख के ही काम कीजिएगा, वरना दोस्तों काम मत कीजिएगा। ओके, अब अगली बात करनी चाहिए कि सर यहाँ पे स्टॉक कौन सा हो जाता है इंट्राडे के अंदर। सी मेंबर, सबसे पहला स्टॉक हो चुका है यहाँ पे GRASIM का स्टॉक। ओके, GRASIM अगर देखने आए तो यहाँ पे काफी बढ़िया यहाँ पे टी पैटर्न बनाता हुआ दिखाई दिया है। तो अगर यहाँ पे GRASIM का स्टॉक 1558 को ब्रेक करता है तो यहाँ पे GRASIM फिर से एक अप ट्रेंड स्टार्ट कर सकता है और GRASIM फिर से यहाँ पे 1584 तक जा सकता है। ओके, तो यहाँ पे GRASIM ये बोल रहा है कि यहाँ पे मार्केट डाउन होने के बाद भी मैं नीचे नहीं जाने वाला, तो शायद यहाँ पे एक अप ट्रेंड और कंटिन्यू रह सकता है और एक यहाँ पे चांसेस है कि स्टॉक ऊपर जा सकता है। सेकेंड दोस्तों स्टॉक बात करनी चाहिए यहाँ पे IDFC first bank. अब दोस्तों IDFC first bank में पता है क्या हुआ है, IDFC first bank देखोगे तो काफी पिट चुका है, आप देख सकते हैं काफी पिट चुका है। और अगर आप यहाँ पे देखने जाए तो बैंक निफ्टी भी फॉल कर रहा है, तो ये सबसे वीक स्टॉक है, लेकिन अभी सबसे स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। तो अगर बैंक निफ्टी नीचे जाता है तो भी ऊपर जाएगा, अगर बैंक निफ्टी ऊपर जाता है तो भी एक चांसेस है कि ये स्टॉक शायद ऊपर जा सकता है। ओके, लेकिन आपको वेट करना है पांच मिनट की कैंडल का। अगर मॉर्निंग की पांच मिनट की कैंडल पॉजिटिव दिखाई देती है तो आपको ये स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। ओके, तो जैसे यहाँ पे 4680 को ब्रेक करता है, अब 47, 47.50 तक के टारगेट आ सकते हैं, ये स्टॉक फिर से ऊपर जा सकता है। ओके, तो कल भी ये स्टॉक डेफिनेटली देखा जा सकता है। अगला बात करें यहाँ पे दोस्तों TITAN के बारे में। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको लास्ट वीक के अंदर कुछ स्टॉक्स दिए थे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसमें यहाँ पे जोमेटो नहीं चला था। जोमेटो मैंने आपको क्लियर कट बताया था, जब तक लेवल ब्रेक ना करे तब तक आपको खरीदारी नहीं करनी है। लेकिन दोस्तों पता है कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग स्क्रीनशॉट लेके, जो मैं लेवल्स प्रोवाइड करता हूँ, स्क्रीनशॉट लेके ग्रुप में फॉरवर्ड कर देते हैं, ठीक है। मैं, मैं हमेशा दोस्तों बताता हूँ, वीडियो देखिए, उसका मीनिंग होता है, यहाँ पे लॉजिक्स होते हैं, ठीक है। मार्केट होता है, मार्केट में ट्रेड करना है, लॉजिक्स होता है, वरना दोस्तों मार्केट में सिर्फ लॉन्ग टर्म के स्टॉक्स ही आपको बाई करने चाहिए। ओके, जोमेटो बिल्कुल भी खराब नहीं है, लेकिन ये ध्यान में आपको रखना चाहिए, एक लॉजिक्स आपके लिए जरूर होना चाहिए स्टॉक में अगर आप ट्रेड करते हैं। ओके, और हमेशा स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करना चाहिए अगर शॉर्ट टर्म का नजरिया है आप लोगों का। क्लियर? तो ऐसे ही दोस्तों आपको ध्यान में रखना है TITAN के अंदर, TITAN अगर यहाँ पे 22 और 2040 को ब्रेक करता है, यानी कि आप देख सकते हैं एक पॉज कैंडल फिर एक ग्रीन कैंडल कंटिन्यू, तो चांसेस है कि यहाँ पे कल भी ग्रीन कैंडल पॉजिटिव आ सकते हैं। जैसे ही आज का हाई क्रॉस किया, सस्टेन किया फाइव मिनट्स के अंदर, यह स्टॉक और ऊपर जा सकता है। स्टॉक यहाँ पे 2050 तक जा सकता है, ठीक है, 2050, 2060 तक जा सकता है, वन परसेंट की रैली स्टॉक के अंदर रह सकती है। तो ये स्टॉक भी कल देखा जा सकता है। अगला दोस्तों स्टॉक हो चुका है यहाँ पे टाटा केमिकल का स्टॉक। अब दोस्तों टाटा केमिकल देखोगे तो मेरा लॉन्ग टर्म का स्टॉक है। ओके, मैंने आपको प्रोवाइड किया था 110 से एट, 810 से, फिर स्टॉक नीचे चला गया था, फिर ये स्टॉक ऊपर जा रहा है और यहाँ पे ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग। अब स्टॉक का आपको हाई दिखाई दे रहा है 891 का, ठीक है। अगर किसी ने प्रॉफिट बुक किया है बहुत बढ़िया बात है, अगर किसी ने नहीं किया है मेरे हिसाब से पार्शियल प्रॉफिट बुक एटलीस्ट कर ही लेना चाहिए आप लोगों को, क्योंकि स्टॉक में एक गिरावट अभी आती हुई शायद दिखाई दे सकती है। ओके, तो कल अगर जैसे यहाँ पे 820 ब्रेक किया 800 तक के लेवल्स आ सकते हैं। हालांकि दोस्तों सिर्फ आपको देखना है 1 टू 1.5% के लिए कल इंट्राडे के लिए देखना है, उससे ज्यादा नहीं देखना है, ठीक है। तो 810 तक के लेवल्स ये स्टॉक के अंदर कल शायद आ सकते हैं।
अगला स्टॉक हो चुका है यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल का स्टॉक। अब दोस्तों अपोलो हॉस्पिटल देखने आए तो यहाँ पे ये भी स्टॉक फॉलिंग चैनल के अंदर आ चुका है। अब ध्यान में दोस्तों ये रखिएगा कि अगर लेवल टूटा तो ही ट्रेड करना है और पांच मिनट सस्टेन करता है मॉर्निंग के अंदर तो ही ट्रेड करना है। ओके, तो 4860 को ब्रेक करता है तो यहाँ पे एक ट्रेड पॉसिबल हो सकता है स्टॉक और फॉल कल यहाँ पे कर सकता है। ओके, तो दोस्तों कल यहाँ पे कुछ स्टॉक्स है, कल ये स्टॉक को डेफिनेटली जरूर देख सकते हैं। क्लियर? आई होप दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है जो मैं आपको हर एक बात बताने की कोशिश करता हूँ स्टॉक्स के अंदर। ओके, इन शॉर्ट में दोस्तों मार्केट एक फॉलिंग ट्रेंड में आ चुका है। अगर कोई ट्रेडर है एग्जिट करना चाहते हैं, प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं, कर सकते हैं, या तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जरूर मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो क्लोज करता हूँ। आई होप वीडियो पसंद आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।